बहुत ही अच्छा लग रहा है और ये जो फिल्म है उसका नाम है ठीक है। इसके डायरेक्टर हैं हमारे संतोष मिश्रा जी, इसके प्रोड्यूसर हैं सुधांशु जी। इस फिल्म की नायिका हैं गोरखपुर की ही हमारी aamrapali dubey जी। और सबसे ख़ास बात यह है कि हमारे गोरखपुर के जो माननीय सांसद जी हैं, बड़े भैया ravi kishan जी के हाथों से आज शुभारंभ हो रहा है। तो ये सफलता की गारंटी हो गई, क्योंकि जब भी इनके हाथों से कुछ भी मेरे लिए हुआ है तो वो सफल ही हुआ है। तो इनका आशीर्वाद लेके हम लोग शुरू कर रहे हैं। और गोरखपुर की धरती वो धरती है जिस धरती से मैंने फिल्मों में अपनी शुरुआत की थी। यहीं से आ, मैंने पहली फिल्म शूट किया था, जिस फिल्म का नाम था चलत मुसाफिर मोहली रे, और जहाँ से गोरखपुर से ही आशीर्वाद प्यार मिलना शुरू हुआ और फिर यहाँ तक का सफ़र हुआ। और आ, सबसे अच्छी बात यह है कि जब मैं तब देखता था यहाँ के लोकेशंस और बाकी चीज़ों को, और जब आज देख रहा हूँ तो इतना अंतर और इतना बदलाव हुआ है कि जो बार-बार हमारे बड़े भैया ravi kishan जी कहते थे कि एक बार आप लोग यूनिट लेके आओ गोरखपुर और देखो कितना बदलाव हुआ है और कैसा महाराज जी के कृपा से यहाँ कितना हम लोगों ने बदलाव कर दिया है। तो सच में जब आज यहाँ आकर के हम लोग देख रहे हैं तो लग रहा है कि हाँ, मतलब हिंदुस्तान के किसी भी कोने में जाके आप शूटिंग करते हैं और जब अपने ही धरती पे आके वैसा लोकेशन, उससे बढ़िया लोकेशन मिलता है तो गर्व से छाती एकदम फूल जाती है। बड़ा अच्छा लग रहा है।
nirahua जी, क्या लगता है Uttar Pradesh में फिल्म सिटी बनने के बाद तो मुंबई महानगरी में भी इसका प्रभाव पड़ेगा?
कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और जो लोग भी ये बात कर रहे हैं, मुझे लगता है उनको ज्ञान की कमी है और अज्ञानी लोग हैं जो ऐसा सोच रहे हैं कि यहाँ फिल्म सिटी बन जाने से मुंबई में कोई असर पड़ेगा। क्यों पड़ेगा? अगर एक जगह पे फिल्म सिटी है, वहाँ पे शूटिंग हो रही है, वहाँ कुछ लोकेशंस हैं और एक और उससे भी बेहतर स्टूडियो बनाने की बात हुई, एक और अच्छी फिल्म सिटी हिंदुस्तान में बन रही है, UP में बन रही है, तो एक और अच्छा अवसर मिल रहा है और मौका मिल रहा है और सहूलियत मिल रही है, उसमें वहाँ क्या प्रभाव पड़ेगा? चूँकि फिल्में इतनी बनती है हिंदुस्तान में, अगर हिंदुस्तान की सारी भाषाओं को देखा जाए तो इतनी फिल्में बनती है कि लोकेशन और स्टूडियो मिलना मुश्किल हो जाता है, लोगों को वेट करना पड़ता है। अब ऐसा नहीं करना पड़ेगा, जब अपने ही Uttar Pradesh में ऐसा स्टूडियो बन जाएगा जहाँ पे कि हम अपनी फिल्म शूट कर पाएंगे तो हमें यहाँ वहाँ भटकना नहीं पड़ेगा। तो मुझे लगता है इससे कोई असर नहीं पड़ेगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि एक भव्य स्टूडियो बन जाने के बाद सिर्फ हिंदुस्तान नहीं, दुनिया के अलग-अलग कोने से लोग आएंगे वहाँ फिल्म बनाने के लिए, और ये भारत के लिए गर्व की बात है और इस पर सबको गर्वान्वित होना चाहिए। किसी भी हिंदुस्तानी को इससे कोई दुख नहीं होना चाहिए। अगर जिनको हो रहा है उनके लिए कुछ कहा नहीं जा सकता है।